कहानी की शुरुआत में ही हम तरन और अमर नाम के एक कपल को देखते हैं और वो दोनों ही एक स्कीइंग वेकेशन पर आए और वो दोनों एक रिसोर्ट में रुकते हैं। तरन को स्की बिल्कुल भी पसंद नहीं, लेकिन अमर को स्की करना बहुत ज़्यादा पसंद है। और अगले दिन सुबह जब तरन सो रहे थे तब अमर अकेले ही स्की के लिए निकल जाता है और स्की करते करते वो अचानक माउंटेन के एक डेंजरस एरिया में चला जाता है, जहाँ पर वो ऑलमोस्ट एक बाइक में वहाँ से जाते हुए एक आदमी को हिट करने ही वाला था, लेकिन वो उसे हिट करने से मैनेज कर लेता है, लेकिन खुद माउंटेन के ऊपर से नीचे गिर जाता है। और दूसरी तरफ अमर के बहुत देर हो जाने के बाद भी रिसोर्ट वापस ना आने की वजह से तरन काफ़ी परेशान हो जाती है और उसके बाद वो अमर के पापा को कॉल करती है और फिर वहाँ पर अमर को ढूँढने का इंतज़ाम होता है, लेकिन बहुत ढूँढने के बाद भी अमर उन लोगों को नहीं मिलता है। और फिर अमर के पापा भी वहाँ पर आते हैं और रेस्क्यू टीम अमर के पापा और तरन को ये साफ-साफ कह देते हैं कि शायद अब अमर जिंदा नहीं है। उसके बाद अमर के पापा तरन को वापस घर लेकर आते हैं और फिर वो दोनों ही अपने अपनी तरह से इस गम से उभरने की कोशिश करते हैं। तरन अपने दोनों बहनों के साथ रहती थी और ऐसे ही आठ महीने बीत जाते हैं। एक दिन तरन अमर के पापा से मिलने के लिए उनके घर जाती है और अमर के पापा तरन को ये समझाने की कोशिश करते हैं कि अब उन लोगों को ये मान लेना चाहिए कि अमर जिंदा नहीं है और उसे उन लोगों की ज़िंदगी से जाने देना चाहिए। इस बात से वो दोनों ही काफ़ी दुखी थे। उसके बाद अचानक वहाँ पर शेखर नाम का एक लड़का आता है और अमर के पापा तरन को उससे मिलवाते हैं। शेखर उनके किसी दोस्त के बेटे हैं। इसके बाद एक दिन अमर के पापा उनके साथ शेखर को तरन के घर में लेकर आते हैं, तरन की बड़ी बहन मनप्रीत के बर्थडे के लिए, और वहाँ पर आकर शेखर तरन की फैमिली से काफी घुल मिल जाते हैं। तरन की बड़ी बहन है मनप्रीत और छोटी बहन है गुरप्रीत, और मनप्रीत का एक बॉयफ्रेंड है जिनका नाम है नवजोत, और शेखर का उन सभी से काफी अच्छी दोस्ती हो जाती है। और शेखर को ये भी पता चलता है कि तरन खुद का एक पेस्ट्री शॉप खोलना चाहती है। और उसके बाद शेखर तरन को उसके एक फ्रेंड के बारे में बताता है जो कि इन सारे मामलों में काफ़ी अच्छा नॉलेज रखता है और जिसका खुद का भी एक शॉप है, और वो तरन को उससे मिलवाने के लिए लेकर जाता है जहाँ पर तरन अपने बिजनेस के बारे में उससे बात कर सके। और उसके बाद उसे तरन से उसके और अमर के बारे में भी पता चलता है। तरन उससे कहती है कि वो आज भी अमर को भूल नहीं पाई है और जब शेखर तरन को ये पूछती है कि वो अमर से क्यों प्यार करती है तो तरन उससे कहती है कि इसकी कोई वजह नहीं है, क्योंकि प्यार रीजनेबल नहीं है, ये ऐसे ही होता है। उसके बाद शेखर तरन को खुश रहने के लिए मोटिवेट करता है और उसे खुश रखने की कोशिश भी करता है। धीरे धीरे तरन थोड़ा नॉर्मल होने लगती है और वो अपनी ज़िंदगी में खुश रहना सीखती है। उसके बाद शेखर तरन की नई पेस्ट्री शॉप ओपन करने में उसकी हेल्प करता है और इसके बाद तरन और शेखर की अच्छी दोस्ती हो जाती है और शेखर तरन से प्यार भी करने लगता है और तरन को भी ये एहसास होता है कि उसके दिल में भी शेखर के लिए कोई ना कोई फीलिंग है। और फिर एक दिन वो दोनों ही एक दूसरे को अपनी फीलिंग्स शेयर करते हैं। और दूसरी तरफ हमें ये पता चलता है कि इन आठ महीनों में अमर कोमा में था और जो डॉक्टर्स उसकी ट्रीटमेंट कर रहे थे उन्हें उसके बारे में कुछ भी नहीं पता था, इसीलिए वो उसकी फैमिली को इन्फॉर्म नहीं कर पाए। और आठ महीने बाद अमर कोमा से बाहर आ जाता है और फिर धीरे धीरे उसे सब कुछ याद आता है और फिर वो अपनी फैमिली से कांटेक्ट करता है। और उसके ऐसे अचानक आने से जैसे उसके पापा और तरन और तरन की फैमिली काफ़ी खुश होते हैं। तो दूसरी तरफ शेखर ये तय करता है कि वो अब अमर के पापा और तरन से दूरी बना लेगा। दूसरी तरफ तरन इस बात से काफ़ी खुश थी कि अमर वापस आ गया है और इस बात से परेशान कि वो अब अमर और शेखर के बीच कैसे किसी को चुनेगी। और अमर भी ये नोटिस करता है कि तरन उससे थोड़ा दूर दूर रह रही है। उसके बाद तरन अमर के पापा से इस बारे में बात करती है तो अमर के पापा उसे कहते हैं कि उसे जो ठीक लगता है वो वही करे। और उसके बाद तरन ये डिसाइड करती है कि वो अमर को शेखर के बारे में सब कुछ बता देगी और वो ऐसा ही करती है। और वो अमर को ये भी बताती है कि वो जब कोमा में था तब यहाँ पर उसकी ज़िंदगी में क्या-क्या हो गया। और सारी बातें सुनकर अमर खुशी-खुशी तरन को शेखर के पास जाने देता है और उन दोनों को अपनी ब्लेसिंग्स देता है। और तरन तय करती है कि अमर और वो दोनों अच्छे दोस्त बने रहेंगे और वो शेखर को डेट करने लगती है। अमर बाहर तो सबको ये दिखाता था कि वो इस बात से खुश है, लेकिन अंदर ही अंदर वो इस बात से काफी दुखी था और वो तरन के बिना काफी अकेला पड़ गया था। और अमर शेखर से इस बारे में बात करता है कि उसे इस बात से उभरने के लिए थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन शेखर ये नोटिस करता है कि अमर और तरन अब भी काफ़ी क्लोज है और शेखर को ये लगता है कि तरन उससे डेट कर रही है, लेकिन वो अमर को भी काफ़ी मिस कर रही है, क्योंकि शेखर जब तरन से ये पूछता है कि उसने उसे क्यों चुना है, तब तरन शेखर को ये कहती है कि ये ही सही है और उसने जो तरन के लिए किया है उसके बाद वो शेखर को नहीं छोड़ सकती। इसके बाद एक दिन जब ऐसे ही तरन अमर की हेल्प के लिए उसके पास जाती है और उसे डॉक्टर के पास लेकर जाती है तो शेखर को ये बात भी काफ़ी बुरी लगती है और वो काफ़ी गुस्सा हो जाता है और फिर वो तरन से बात करना बंद कर देता है और अपना फ़ोन भी स्विच ऑफ कर लेता है, जिस बात से तरन और उसकी फैमिली काफ़ी परेशान हो जाते हैं। उसके बाद एक दिन शेखर शराब पीकर तरन के घर आता है और काफ़ी तमाशा करता है। तब नवजोत इस बात से काफ़ी गुस्सा हो जाता है और उसे तब के लिए वहाँ से भेज देता है। और उसके बाद एक दिन शेखर कंट्री छोड़कर जा रहा है। उसके बाद तरन अमर के साथ शेखर के घर आती है और वहाँ पर आकर देखती है कि शेखर वहाँ से जा चुका है और वहाँ पर अमर वैसा ही सेम शर्ट देखता है जो कि उसके एक्सीडेंट के दिन उसी बाइकर ने पहना हुआ था। और फिर तरन और अमर को अमर के पापा से ये पता चलता है कि शेखर उनके किसी दोस्त का बेटा नहीं, बल्कि वो वही बाइकर है जिसके साथ एक्सीडेंट होते होते अमर माउंटेन से नीचे गिर गया। और वो कहते हैं कि आठ महीने पहले एक दिन शेखर उनके घर आया और उनसे सारा सच कहा और वो कहता है कि अगर वो उसे सज़ा देना चाहे तो वो उसे दे सकते हैं और उसे इस बात की काफ़ी गिल्ट है। लेकिन अमर के पापा शेखर को माफ़ कर देते हैं और वो उसे अपने बेटे की तरह मानने लगते हैं और फिर वो धीरे धीरे तरन के फैमिली के साथ भी घुलने मिलने लगता है। और जब उन लोगों को ये पता चलता है कि थोड़ी ही देर में शेखर यहाँ से निकलने वाला है और वो अब एयरपोर्ट में है तो अमर जल्द से जल्द तरन को एयरपोर्ट पहुँचने में उसकी हेल्प करता है और तरन वहाँ पर जाकर शेखर को रोकती है और उसे ये पूछती है कि उसकी गलती क्या है जिसकी वजह से वो ऐसा कर रहा है। और शेखर तरन से कहता है कि वो उसे बहुत प्यार करता है, लेकिन इतना नहीं कि जितना तरन अमर से प्यार करती है। और शेखर उसे ये भी कहता है कि उसे ये पता है कि वो उसके साथ है सिर्फ इस वजह से क्योंकि वो उसे तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहती है और उसे ये सही नहीं लगता कि वो अमर के लिए उसे छोड़ दे, क्योंकि शेखर ने उसके लिए बहुत कुछ किया है। और फिर शेखर तरन की ही कहे हुए बातों को वापस से दोहराता है कि प्यार रीजनेबल नहीं होता है, ये ऐसे ही हो जाता है और उसे सिर्फ अपने दिल की बात को मानना चाहिए और तरन को उसी के साथ रहना चाहिए जिसे वो सबसे ज्यादा प्यार करती है और वो है अमर। उसके बाद शेखर तरन से ये कहता है कि वो एक बार ये कह दे कि उसने अब तक जो सारी बातें कहा है वो सब झूठ है, लेकिन तरन ऐसा नहीं कर पाती है और वो रो देती है क्योंकि ये सारी बातें ही सच थी। उसके बाद शेखर तरन और अमर दोनों से ही गले मिलकर और उन दोनों को एक साथ कर कर वहाँ से चला जाता है।